Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लास में हमने अर्थमेटिक मीन स्टार्ट किया था। मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी हमारा यूनिट स्टार्ट है और उसकी एक क्लास हो चुकी है। आज हम मीन के ऊपर ही काम करेंगे आज भी। और आज हमारे पास में ये जो आप सीरीज देख रहे हो, इस पर थोड़े डिफरेंट टाइप्स की सीरीज है। तो यहाँ पर आपको ये जो सीरीज आप देख रहे हैं, इस पर आपको ये मिल रहा है कि जैसे कि आपके पास में यहाँ पर डेली अर्निंग है hundred rupees, one forty rupees, one seventy, two hundred and two forty rupees. लेकिन इससे पहले जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था इंडिविजुअल सीरीज, मतलब जो डाटा गिवन था वो सिंगल किसी इंडिविजुअल का डाटा गिवन था। इस बार डाटा आपका किसी इंडिविजुअल का गिवन नहीं है, इस बार डाटा आपके पास में एक ग्रुप का गिवन है। फॉर एग्जाम्पल पांच ऐसे लोग हैं, पांच ऐसे वर्कर हैं जिनकी वेजेस जो है वो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज है। मैं फिर से कहता हूं बच्चे, आप पहले मेरी बात समझिएगा। इंडिविजुअल सीरीज में डाटा कलेक्ट करना वहां पर पॉसिबल है जहां पर आपका एरिया बहुत छोटा हो। जैसे कोई एक क्लासरूम है, चालीस पचास बच्चे हैं, तो सबका इंडिविजुअल डाटा को रिकॉर्ड करके रखा जाता है, एक रजिस्टर में मेंटेन किया जाता है। और वही मान लो आप कि आपके पास में वन थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं एग्जाम्पल के लिए, और आप जो है टेन मार्क्स का टेस्ट ले रहे हैं, तो एक हजार बच्चे हैं और आप वहां पर दस नंबर का आपने टेस्ट रखा, तो उसमें से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जीरो हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके एक नंबर है। जैसे आपके क्लासरूम में होता है ना, कई बार आपके जितने मार्क्स हैं आपके क्लासरूम में किसी के भी वही मार्क्स हैं। तो एक हज़ार बच्चों में ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके मार्क्स पाँच हैं, सात हैं, आठ हैं, मतलब बहुत सारे मार्क्स मैच करेंगे। अब वहां पर सबको अगर आप इंडिविजुअली मैनेज करोगे तो आपको तीन चार पाँच छह रजिस्टर आपके पेज जो है वो आपके भर जाएंगे। आपका इवन पूरा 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 रजिस्टर ही आप भर डालोगे अगर एक एक का डाटा वहां पर रखोगे तो, पूरा एक हजार बच्चों के डाटा में। तो भाई फिर आपका स्टैट्स पढ़ने का फायदा क्या हुआ? ये तो कोई भी कर देगा और ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, सबको सम करना, पेज पलटाना, फिर डाटा में कंपेयर करना, फिर पेज पलटाना, ऐसे पॉसिबल कभी भी नहीं होता। ना तो डाटा का कंपैरिजन सही से हो पाता है, सम करने में डिफिकल्टीज आती है। इसलिए यहां पर हम क्या करते हैं, यहां पर हम कुछ कुछ इस तरीके से कर सकते हैं कि जैसे एक मार्क्स कितने बच्चों के आए, हाथ खड़े करें भाई, डेढ़ सौ बच्चों के मार्क्स आए, तो वन मार्क्स लाने वाले डेढ़ सौ स्टूडेंट है, तो वन फिफ्टी। तो इसी को जब एक मार्क्स कितने लोगों के पास में है, ये डेटा कितने नंबर ऑफ पर्सन के पास में है, उन नंबर ऑफ पर्सन को मैं लिख दूंगा सामने, तो बेसिकली उसको फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और जिसमें भी फ्रीक्वेंसी आ जाता है एब्सोल्यूट डेटा, और ये डेटा कितने लोग कैरी कर रहे हैं, नंबर ऑफ पर्सन आ जाता है, उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, और जहां भी फ्रीक्वेंसी आ जाए उसको हम डिस्क्रीट सीरीज कहते हैं। तो आपको सबसे पहले ये क्लियर होना चाहिए कि अब हम जो है डिस्क्रीट सीरीज में काम कर रहे हैं। तो मीन का मैं टाइप टू आपको समझाने जा रहा हूं। मीन में आप समझने जा रहे हैं टाइप टू, और टाइप टू में आप पढ़ने जा रहे हैं डिस्क्रीट सीरीज। क्लियर है? तो सबसे पहले आपको ये पता है कि डिस्क्रीट सीरीज क्या होता है, जहां पर डेटा एक से ज्यादा लोगों के पास में है, तो एक डेटा कितने, अ, लोगों के पास में है, कितने लोग कैरी कर रहे हैं, उस वो नंबर ऑफ पर्सन भी लिखा रहेगा सामने, तो इसको हम क्या बोलेंगे, डिस्क्रीट सीरीज बोलेंगे। अब जैसे यहां पर आप इसका मतलब ये मत समझिएगा कि पांच लोगों के पास में, पांच लोगों की डेली अर्निंग हंड्रेड रुपीज है, नहीं, पांच लोगों में हर किसी की, पांचों में हर किसी की सौ सौ रुपए आमदनी है, पांचों को मिला करके सौ रुपए नहीं है, पांचों के में से हर किसी की सौ सौ रुपए आमदनी है। तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज अर्न करने वाले फाइव हैं, पांच लोग मिलकर के हंड्रेड रुपीज अर्न नहीं कर रहे हैं, हंड्रेड हंड्रेड रुपीज अर्न करने वाले फाइव परसेंट हैं। मेरी बात समझ गए? तो यहां पर आप अगर अपने डेटा का सम करोगे तो बेसिकली एक दो तीन चार पांच, पांच ऑब्जर्वेशन को ही काउंट कर पाओगे, तो ये तो गड़बड़ हो जाएगी ना। इसलिए आपके पास में मीन क्या कहता है, जितने लोगों का डेटा है उन सब का आपको कलेक्ट करना है और उन सबसे डिवाइड करना है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, तो आपका मीन आ जाएगा। तो यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा, पांच लोगों में सबके पास हंड्रेड हंड्रेड वेजेस है, तो पांचों के पास टोटल कितनी वेजेस होगी, तो आपको पांच, फाइव इंटू हंड्रेड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना। तो आप यहां पर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास में, पांच सौ। ये बात समझ गए? तो बेसिकली यहां पर क्या करना पड़ रहा है आपको, आपको एफ एक्स निकालना पड़ रहा है। एफ एक्स का मतलब क्या हो गया, जो नंबर ऑफ पर्सन होता है ना, इसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं, और जो डेटा हमारे पास में होता है उसको हम एक्स कहते हैं। तो यहां पर हम एफ इंटू एक्स करना पड़ेगा, जिससे कि हर ग्रुप का मेरे पास में क्या आ जाए, हर ग्रुप का मेरे पास में टोटल आ जाए। तो हर ग्रुप का पहले मैं टोटल कैलकुलेट करूंगा। अब आप यहां देखेंगे, इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? किसी बच्चे को डाउट है तो प्लीज पूछ ले। हर्षिता कह रही है सर आपने सीजल का बैच नहीं दिया है, तो बच्चे अगर आपका इकतीस तारीख से पहले अगर आपका वो हुआ है एडमिशन, तो आप टीम को एक बार बोल दीजिएगा, वो बैच में आपको डाल देंगे। ठीक है जी। देखिएगा, तो आप बस सिंपली इसको मल्टीप्लाई करेंगे, बहुत आसान है। स्टेट्स आगे थोड़ा सा लेवल इंप्रूव होगा इसका, लेकिन ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगा और ऐसा भी नहीं है कि आप जो हैं थोड़े परेशान होंगे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है। तो आइए टोटल करते हैं इसका, टोटल क्या आएगा हमारे पास में। तो ये मेरे पास में क्या है, ये फाइव लोगों का टोटल डेटा है, ये टू परसेंट का टोटल डेटा है, ये सिक्स का टोटल डेटा है, ये फोर परसेंट का टोटल है और ये थ्री परसेंट का टोटल डेटा है। मल्टीप्लाई कर दिया आपने। अब आप एफ एक्स को सम कर देंगे तो मेरे पास में क्या है, जीरो और यहाँ पर आठ दो दस और पाँच पंद्रह और एक कैरी कर लिया हमने, तो छः और दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह और सात तेईस, तेईस का तीन और दो और ये तीन, तो आपके तैंतीस सौ पचास। और कितने लोगों का डाटा है ये, तो ये च-, पाँच लोगों का था, ये दो लोगों का था, तो मुझे एफ का सम करना पड़ेगा, सिग्मा एफ। क्लियर है? तो पाँच दो सात, सात और छः तेरह, तेरह और चार सत्रह, सत्रह और तीन बीस। क्लियर है बच्चे? अब बस चीजें आप क्लियर, क्योंकि मैं यहाँ पर आपसे क्या पढ़ा रहा हूँ, हम डायरेक्ट मेथड पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं हम? हम बच्चे डायरेक्ट मेथड पढ़ रहे हैं। डायरेक्ट मेथड डायरेक्ट इसलिए है क्योंकि इसमें आपको सीधा सम करना है, डिवाइड करना है। तो क्या क्या मेरे पास में आ गया, सिग्मा एफ एक्स, वो क्या है मेरे पास में डबल थ्री फाइव जीरो, और मेरे पास में यहाँ पर सिग्मा एफ कितने लोगों का डेटा है ये, ये ट्वेंटी परसेंट का डेटा है। अब मैं यहाँ पर मीन कैलकुलेट करूंगा तो sigma F X upon sigma F and mean equals to यहाँ पर double three five zero divided by twenty. Solve करेंगे आप, टू वन जा टू और एक दो छिक बारह, दो सौ चौदह और पॉइंट दो पंचे दस, तो one sixty seven point five ये आपका मीन आ गया। इसको हम क्या बोलेंगे, डायरेक्ट मेथड। तो डिस्क्रीट सीरीज में आप इस बात का खासकर ध्यान रखेंगे कि जब भी फ्रीक्वेंसी आएगा तो वो फ्रीक्वेंसी का सम ऑलवेज होता है, ठीक है, और वो फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई करता है। अब सवाल है कि किसको मल्टीप्लाई करता है, ये डिपेंड करता है कि आप मेथड क्या यूज कर रहे हैं। अगर आप डायरेक्ट मेथड यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक्स का ही रोल है, डेटा डायरेक्ट डेटा पे ही काम होता है, तो यहाँ एफ एक्स को मल्टीप्लाई कर देगा। हाँ, अगर आप शॉर्टकट मेथड पे हैं तो ये एफ मल्टीप्लाई तो एफ का सम होगा, एफ मल्टीप्लाई करेगा, लेकिन शॉर्टकट पे डी पर जो डेटा को शॉर्ट करते हो, शॉर्ट डेटा पे काम होता है डी पर, तो वहां एफ डी को मल्टीप्लाई करता हुआ मिलेगा। अगर आप स्टेप डेविएशन मेथड में काम कर रहे हैं तो वहां पर आपका जो है वो शॉर्टकट को और शॉर्टकट करते हैं डी डैश, तो वहां एफ डी डैश को मल्टीप्लाई करेगा। तो मेथड पर डिपेंड करेगा एफ किस पर मल्टीप्लाई करेगा, अपने माइंड में इस बात को रखेंगे। क्लियर है? तो चलिए मैं इसी क्वेश्चन में मैं एक शॉर्टकट मेथड की भी बात कर लेता हूं।
शॉर्टकट मेथड की मैं बात करता हूं तो सबसे पहले मेरा काम क्या होगा यहां पर कि मैं अपने डेटा को शॉर्ट करूंगा, जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूं डी से। और डी कैसे निकलता है? डी निकलता है बच्चे आपका x माइनस ए, जो ओरिजिनल डेटा है उसमें से कोई भी एक नंबर अज्यूम कर लो। जनरली आप इससे बाहर भी कोई नंबर हो सकता है, सबसे छोटा नंबर भी हो सकता है, सबसे बड़ा भी हो सकता है, क्योंकि जो चीज मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं फाइनली बाद में मैं उसको ऐड तो कर दूंगा, क्योंकि मैं जितना सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं मेरा एवरेज उतना ही लेस हो जाएगा, उसको डाल दूंगा मैं वापस अपने उसी एवरेज पे पहुंच जाऊंगा। तो इससे फर्क नहीं पड़ता आप क्या चीज ए अज्यूम करेंगे, कुछ भी अज्यूम करो, इससे आपके आंसर पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, जो जनरली करते आए हैं बुक में भी, तो मैं वही मेथड फॉलो कर रहा हूं ताकि आपको वो नया नहीं लगे, आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो मैं यहां पर ए बच्चे 170 आधा ए 170 कंसीडर कर लेता हूं। तो इसमें से 170 गया तो माइनस सेवेंटी, इसमें से 170 गया तो माइनस थर्टी, यहां से 170 गया तो जीरो, और यहां से 170 गया तो 30, और यहां से 170 आपका गया तो 80। दिस वन क्लियर है। तो शॉर्टकट मेथड है तो डेटा को तो शॉर्ट करना ही पड़ेगा, जो कि हमने कर दिया। अब डेटा को शॉर्ट करने के बाद हमारे पास में, हाँ जी, क्लास का शेड्यूल आपका जो है वो एम डब्ल्यू एफ है। देखिए जी, तो आइए अब यहां पर क्या होने वाला है, यहां पर बच्चे अब जो आपके पास में एफ ऑलवेज उसका सम तो होता ही होता है, तो सिग्मा एफ ताकि पता लगे कितने ऑब्जर्वेशन पे काम कर रहे हैं, तो ये 20 है और हमेशा एफ मल्टीप्लाई करेगा किसको, जो मेथड पे काम कर रहे हैं डी पे, तो ये एफ डी हो जाएगा। तो एफ डी क्या आएगा यहाँ पर, ग्रीन कलर दिखे, दिखेगा नहीं, एफ डी। तो सबसे पहले आप एफ डी करेंगे तो एफ यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे दिस वन, तो आपके पास में 350 माइनस का, यहाँ पर एफ इंटू डी करेंगे माइनस का 60, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो आपके पास में जीरो ही रहेगा, ठीक है। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे 120 और यहाँ पे 240। सॉल्व अगर आप करते हैं, अब जिस चीज को मल्टीप्लाई करते हैं ना हमेशा उसका सम होता है, ध्यान रखेंगे, छोटी छोटी बातें ध्यान रखेंगे। तो इसका सम होगा समीशन ऑफ एफ डी, क्या सम होगा देख लेते हैं हम यहाँ पर।
240 प्लस 120, तो एक तो 360 हो गया प्लस में, और माइनस में क्या है आपका 350 प्लस 60, ये तो वैसे 410। क्लियर है जी। सॉल्व करेंगे तो sigma F D equals to क्या आएगा आपके पास में 50, वो भी माइनस का। क्लियर है जी, कोई डाउट? तो माइनस का आपके पास में क्या आ गया 50। अब फॉर्मूला अप्लाई करेंगे आप, जो पहले वाला फॉर्मूला था मीन का, मीन इक्वल्स टू सिग्मा, क्योंकि आप एफ डी का सम करा है और सिग्मा एफ से डिवाइड होगा, लेकिन ध्यान रखें कि आपने ए सब्ट्रैक्ट करा है तो आपका जो न्यू डेटा, जो शॉर्ट डेटा का मीन होगा वो ए लेस होगा। मुझे तो ओरिजिनल डेटा का मीन निकालना है ना, तो कितना शॉर्ट होगा जितना मैंने सब्ट्रैक्ट करा है सब में। याद है आपको लास्ट क्लास में मैंने क्या बताया था कि डाटा पे जो इफेक्ट पड़ता है सब पे अगर सेम इफेक्ट पड़ रहा है तो वही इफेक्ट आपका मीन पर भी पड़ जाता है। तो जब सभी डाटा को मैंने ए से माइनस कर दिया तो मतलब मेरा मीन भी ओरिजिनल मीन के कंपेटेबली ए लेस होगा। तो मुझे तो खैर ओरिजिनल डाटा दिया हुआ है एग्जाम में, मुझे ओरिजिनल डाटा का मीन निकालना है, तो मैं उस डाटा के मीन पे जाने के लिए वापस मुझे ए प्लस करना पड़ेगा। ये लास्ट क्लास देखेंगे तो उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। तो यहाँ पर आपके पास में ए क्या है, ए आपके पास में बच्चे है 170। सिग्मा एफ डी क्या है मेरे पास में, सिग्मा एफ डी मेरे पास में है माइनस फिफ्टी, और सिग्मा एफ क्या है मेरे पास में, सिग्मा एफ मेरे पास में है 20। चलिए तो मीन निकालते हैं, X bar equals to A 170 plus sigma D minus fifty upon twenty. This solve करेंगे, X bar equals to 170, ये हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा 2.5। तो X bar equals to, X bar equals to 168, 167.5, this one, ये आपका मीन आ गया। इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे, इसको हम कहेंगे शॉर्टकट मेथड। लेकिन अगर मैं इसी सवाल में बात करता हूं स्टेप डेविएशन मेथड की, कि स्टेप डेविएशन मेथड किस तरीके से आप करेंगे, ये रहा। बात करते हैं यहां पर स्टेप डेविएशन मेथड की। देखिए स्टेप डेविएशन मेथड क्या कहता है, कहता है कि जो डाटा शॉर्ट डाटा है, जो डाटा को आपने छोटा किया है, स्टेप डेविएशन कहता है कि इस डाटा को मैं और भी छोटा कर दूंगा। तो चलिए पहले छोटा तो कर लीजिए, बाद में और छोटा करेंगे। लास्ट क्लास में याद है ना आपको, लास्ट क्लास से मैं कनेक्ट करके आगे पढ़ा रहा हूं आपको। तो डी तो पहले डी निकालेंगे, डी कैसे निकलेगा आपका, एक्स माइनस ए, और ए क्या ले रहे हैं आप, चलिए 170 ही लेता हूं मैं ए, तो यहां पर माइनस सेवेंटी माइनस आपके पास में सेवन, सॉरी माइनस थर्टी, यहाँ पर आपके पास में माइनस सेवेंटी और यहाँ पर आपके पास में ज़ीरो और यहाँ पर आपके पास में थर्टी और यहाँ पर आपके पास में वन सेवेंटी, तो अस्सी। ठीक है जी। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में इसको और छोटा करना है, तो इसको और छोटा करना है तो इसको और छोटा को मतलब हम कहते हैं डी डैश। कैसे होता है ये? ये जो है आपका बच्चे डी को किसी कॉमन नंबर से डिवाइड कर दो। खैर जरूरी नहीं कोई कॉमन नंबर ही हो, जो मन में है उससे कर सकते हो, बाद में उसी से मल्टीप्लाई भी करना ही है हमें, तो रिजल्ट वापस वहीं पहुंच जाएगा। तो कोई बात नहीं, सब दस से डिवाइड होते नजर आ रहे हैं, सबको दस से डिवाइड कर देता हूँ। सी इक्वल्स टू मैं ले लेता हूँ टेन। ठीक है, तो क्या हो गया, minus three minus seven and ये जीरो एंड थ्री और एट। क्लियर है जी। अब आपको पता है कि भैया एफ का क्या रोल है। एफ तो पहले अपने आप में सम तो होता ही होता है हमेशा, तो समीशन एफ, तो ये तो ट्वेंटी है। और एफ क्या करता है, एफ हमेशा उसको मल्टीप्लाई करता है जो मेथड है। अगर डायरेक्ट मेथड है तो वहां एक्स का रोल है, तो एफ वहां एक्स को सीधा मल्टीप्लाई करता है। शॉर्टकट मेथड है तो वहां डी का यूज है, तो एफ वहां पर डी को मल्टीप्लाई कर देता है। और स्टेप डेविएशन मेथड है तो वहां पर आपके पास में ये मेथड कौन सा पढ़ रहे हैं हम, इसमें मेथड पढ़ रहे हैं ये स्टेप डेविएशन मेथड। क्लियर है जी। स्टेप डेविएशन मेथड को हम यहां पर पढ़ने जा रहे हैं। तो यहां पर एफ मल्टीप्लाई किसको करेगा, क्योंकि स्टेप डेविएशन मेथड है मेरे पास में, ये मैं मेरे पास में कौन सा है, स्टेप डेविएशन मेथड है। तो मेरे पास स्टेप डेविएशन मेथड है तो मतलब डी डैश का रोल है, तो डी डैश मैंने यूज कर रहा हूं। तो यहां पर एफ इंटू डी डैश हो जाएगा। तो एफ क्या है, पांच इंटू तीन माइनस पंद्रह, दो इंटू सिक्स माइनस फोर्टीन और सिक्स ये तो जीरो, और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, और यहां पर थ्री इंटू एट ट्वेंटी फोर। अब इसका हम सम करेंगे, तो हम यहाँ पर सम, जो कॉलम मल्टीप्लाई होता है ना हमेशा उस कॉलम का सम होता है। क्लियर है। अगर एफ ने एक्स को मल्टीप्लाई किया है डायरेक्ट मेथड में तो वहां एफ एक्स का सम करा है मैंने। शॉर्टकट मेथड में अगर एफ ने डी को मल्टीप्लाई करा था तो मैंने वहां पर एफ डी का सम कर दिया था। यहाँ एफ डी डैश को मल्टीप्लाई कर रहा है स्टेप डेविएशन मेथड में तो एफ डी डैश का सम होगा, तो इसका इसका सम नहीं होगा। तो आप सम करेंगे तो सबसे पहले आपके पास में ये हो गया आपका उनतीस, एंड प्लस में ये आपके पास में हो गया छत्तीस और इक्वल्स टू सेवन आ गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो x बार इक्वल्स टू, अगर आप sigma F D dash divided by अगर आप सिग्मा एफ कर दे तो ये तो डी डैश का मीन आ गया, लेकिन डी डैश बना कैसे था, डी से बना था, कैसे, सी से डिवाइड करके। तो मैंने क्या होता है, अगर सभी डेटा पे जो इफेक्ट डालोगे मीन पे भी इफेक्ट पड़ जाता है, तो मीन भी जो है सी डिवाइड होकर आया होगा, तो वापस सी से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मेरे पास में डी का मीन आ जाएगा। लेकिन डी डेटा भी कैसे बना था, ए सब्ट्रैक्ट कर करके, तो मेरा जो मीन आएगा ओरिजिनल डेटा से ए लेस आएगा, तो वापस मैं इसमें ए ऐड कर देता हूं तो मैं ओरिजिनल डेटा के मीन तक पहुंच जाऊंगा, जिसमें कि मेरे पास में ए क्या है, मेरे पास में ए वन सेवेंटी है, सिग्मा एफ डी डैश क्या है जो कि मेरे पास में सेवन है, और सी इक्वल्स टू क्या मेरे पास में टेन है, और सिग्मा एफ इक्वल्स टू क्या ट्वेंटी है। सब लिखना पड़ेगा आपको पेपर में, क्लियर है। तो सॉल्व करेंगे आप यहाँ पर एक्स बार इक्वल्स टू आपके पास में वन सेवेंटी प्लस, स्पेस कम पड़ रहा है, हम्म यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं, X bar equals to A plus one seventy plus sigma F D dash seven upon twenty into ten. Clear है जी। सॉल्व करते हैं, ये कुछ तो गड़बड़ हुई है बेटा, ये बीस नौ उनतीस और ये तीस और ये छत्तीस और ये आ गया प्लस का सात, सेवन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी तो थ्री पॉइंट फाइव और ये मेरे पास में वन सेवेंटी टू टेन। कुछ गड़बड़ हुई है यहाँ पे, तो एक मिनट होल्ड करते हैं। देखो सॉल्व करेंगे माइनस फाइव, तो यहाँ पर मेरे पास में मीन क्या हो जाएगा एक्स बार, थोड़ी सी थोड़ी यहाँ पर हम कर देते हैं करेक्शन, एफ डी डैश क्या है माइनस फाइव है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो X bar equals to A plus F D dash minus five upon twenty और इंटू टेन, तो one sixty X bar equals to one sixty seven point five, क्योंकि आप अलग-अलग मेथड से कर रहे हैं तो आपके आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो ये आपके पास में क्या हो गया, स्टेप डेविएशन मेथड आपका ये हो गया। क्लियर है जी। तो आपके पास में आ, मीन का अगर आप देखते हैं तो मैंने यहाँ पर लास्ट क्लास में एक आपको इंडिविजुअल सीरीज पे मैंने बात करी थी, वहाँ पर मैंने तीनों मेथड से क्वेश्चन करवाए हैं, और आज की क्लास में मैंने आपको जो है डिस्क्रीट सीरीज पे मैंने तीनों मेथड अप्लाई करके आपको दिखाया है। क्लियर है। अब हम बात करेंगे कंटिन्यूस सीरीज की। लेकिन कंटिन्यूस सीरीज में क्या है, तीन ही टाइप की सीरीज पूरे स्टैट्स में आपको कुल मिलाकर के तीन टाइप की सीरीज नजर आएगी। पूरे स्टैट्स में तीन तरीके की ही सीरीज होंगी, एक इंडिविजुअल सीरीज, एक डिस्क्रीट सीरीज और एक कंटिन्यूअस सीरीज, और कोई चौथी सीरीज होती ही नहीं है। ठीक है, तो लेकिन कंटिन्यूअस सीरीज वास्ट है, उसको थोड़ा सा समझना होगा। कंटिन्यूअस सीरीज में ही आपका लेस देन आता है, कंटिन्यूअस सीरीज में ही आपका मोर देन आता है, कंटिन्यूअस सीरीज में ही आपका मिड वैल्यू होता है, कंटिन्यूअस सीरीज के अंदर आपका इंक्लूसिव होता है, कंटिन्यूअस सीरीज के अंदर आपका एक्सक्लूसिव होता है। तो हम नेक्स्ट क्लास में, आज थोड़ा सा इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इस पूरे कंटिन्यूअस सीरीज के इन पांचों सेक्शन के बारे में बताऊंगा। और आप ये मान के चलिए कि पूरे स्टैट्स जो भी पढ़ेंगे, चाहे आप इंडेक्स नंबर पढ़ रहे हैं, चाहे आप कोरिलेशन पढ़ रहे हैं, चाहे आप रिग्रेशन पढ़ रहे हैं, चाहे आप डिस्पर्जन पढ़ रहे हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ रहे हैं, मतलब कुछ भी आप पढ़ रहे हैं, तो उन सब में आपको जब सीरीज को जो हैंडल करना है, कैसे टैकल करना है, जो आप यहीं सीखेंगे, सब में यही बात कॉमन रिपीट होने वाली है। क्लियर है? तो आगे चीजें आपके लिए आसान हो जाएंगी, इसलिए सबसे पहले हमने स्टार्ट करा है आपका measures of central tendency. Next class में इसको करेंगे, क्वेश्चन आप जब तक ट्राई कीजिएगा।